सब्सक्राइब कीजिए TEAMS4WIN चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट फैंटेसी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello guys, welcome back to YouTube channel of team Soren. आज हम प्रीव्यू करने वाले एक बड़ा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच जो कि वेस्ट इंडीज़ वर्सेस पाकिस्तान के बीच में खेला जाने वाला है। क्या कुछ दोनों टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स एंड लाइनअप्स रहने वाले आज हम उस बारे में डिस्कस करने वाले इसी वीडियो में। साथ ही साथ वेस्ट इंडीज़ की टीम जो है वो रेड हॉट फॉर्म में नज़र आ रही है, हमें back to back series win कर कर आ रही है। टी ट्वेंटी की अगर हम बात करें, रिसेंटली अगर बात करें तो साउथ अफ्रीका के साथ उन्होंने सीरीज़ जीता और यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के साथ भी उन्होंने टी ट्वेंटी सीरीज़ जीता है फ्रेंड्स। सो ये बहुत एक अच्छी प्लस साइन नज़र आ रही है वेस्ट इंडीज़ के लिए। साथ ही साथ पाकिस्तान के क्या चेंजेस रह सकते हैं और उनकी क्या रणनीति रहने है उस बारे में हम डिस्कस करने वाले इसी वीडियो में। कौन सा ऐसा प्लेयर है जो डेब्यू कर सकता है इस मैच में और वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है अगर डेब्यू करता है तो, सब कुछ इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे और डिटेल में एनालिसिस करेंगे। सो अगर आपको एंड तक आ, हमारे वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मैच डिटेल्स के बारे में बात करें तो ये match West Indies versus Pakistan का first T twenty international match है। वेन्यू के बारे में बात करें तो केंसिंगटन ओवल ब्रिजटाउन बारबाडोस में इसका मैच खेला जाने वाला है फ्रेंड्स। अगर हम इसके लोकल टाइम और इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के बारे में बात करें तो Indian standard time seven thirty P M होने वाला है, लोकल टाइम वहाँ का दस ए एम यानी कि सुबह वहाँ पर मैच होने वाला है। ये pitch report के बारे में अगर हम बात करें, the pitch at Kensington Oval Brighton Bridgetown Barbados is a balance pitch. तो एक बैलेंस पिच नजर आएगा हमें। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर के बारे में बात करें, लास्ट फाइव मैचेस में से अगर निकाला जाए तो 150 के करीब वो हमें नज़र आने वाला है। वही अगर हम बात करें तो team team batting first at this venue has won 80% of its matches. जो टीम ने यहाँ पर फर्स्ट बैटिंग की उन्होंने 80% यहाँ पर मैचेस जीता है। सो एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट और एक हमें बहुत बड़ी लीड मिली है कि जो टीम यहाँ पर फर्स्ट बैटिंग करेगी उसके थोड़े से जीतने के चांसेस हमें ना है नज़र आने वाले हैं। So the team winning the toss will be looking to bat first है। तो जो टीम यहाँ पर टॉस जीतेगी वो फर्स्ट बैटिंग करना प्रेफर करेगी as per our stats and our reports. बाद में कुछ भी हो सकता है, फिलहाल तो पिच में भी कुछ चेंजेस आ सकती है, तो पिच के चलते भी आपको बहुत कुछ चेंजेस ज़रूर हो सकता है फ्रेंड्स। बात करें अगर हम हेड टू हेड के बारे में तो इन दोनों ही टीम्स के बीच में चौदह हेड टू हेड मैचेस खेले गए हैं, जहाँ पर ग्यारह मैचेस पाकिस्तान ने जीता, सिर्फ तीन वेस्ट इंडीज़ ने जीते हुए हैं। West Indies do not have a good record against Pakistan. We expect to the trend to continue with Pakistan. Pakistan all-rounder all-rounders have earned most fantasy points for the team, while batsmen of West Indies have earned more fantasy points for the team. So Pakistan के ऑलराउंडर्स जो है शादाब खान, इमाद वसीम वगैरह थोड़े ज़्यादा इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। और वेस्ट इंडीज़ के लिए अगर हम बात करें तो उनके बैट्समैन जैसे कि Lendl Simmons, Evin Lewis, Chris Gayle, Shimron Hetmyer, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले वेस्ट इंडियन साइड से।
आगे अगर हम बात करें इस पिच के बारे में, यहाँ पर जो स्टैटिस्टिक्स होती है टी ट्वेंटी मैच के बारे में वो क्या बताता है। सो अभी तक यहाँ पर सत्रह टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस खेले गए फ्रेंड्स। यहाँ पर बैटिंग फर्स्ट ने बारह जीते, बैटिंग सेकंड ने पाँच जीते। तो वही है चेज जो ने किया है, उनने यहाँ पर ज़्यादा मैचेस नहीं जीते और जो टीम ने फर्स्ट बैटिंग की है उन्होंने ज़्यादा मैचेस यहाँ पर जीते, वही हमें ऊपर देखने मिला था। टाई एक भी नहीं हुआ है फिलहाल। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर के बारे में बात करें तो 154 का है और हाईएस्ट स्कोर के बारे में बात करें तो 195 फॉर थ्री है। लोएस्ट के बारे में बात करें तो 80 फॉर टेन है। सो ये एक हमें इंपॉर्टेंट एक फैक्ट नज़र आया है फिलहाल इस पिच को देख के कि 150 के आसपास ही बनेगा और अगर थोड़ा सा भी ऊपर जाता है तो विकेट्स तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा गिरने वाली है। सो हमें उसके ऊपर ध्यान देना है। बॉलर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, मेनली पेसर एंड स्पिनर, कोई भी बॉलर रहने दो वो इंपॉर्टेंट ज़्यादा रहने वाला है इस पिच पर। सो फ्रेंड्स अगर हम स्कोरिंग पैटर्न के बारे में बात करें तो यहाँ पर बिलो 150 सात टाइम बना है, स्कोर बिटवीन 150 टू 169 छः बार बना है, स्कोर बिटवीन 170 टू 189 सिर्फ तीन बार बना है और स्कोर अबव 190 एक बार बना है, वो भी श्रीलंका ने बनाया हुआ है। सो ये एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत बड़ी लीड मिली हमें कि यहाँ पर स्कोर ऑलमोस्ट 150 टू 170 के आसपास ही दिखने वाला है और कल के भी मैच में हम लोग ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 150 से 170 के आसपास हमें मैच निकलते हुए नजर आए। और यहाँ पर दोनों ही टीम से मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि कम से कम दोनों ही टीम्स के फोर प्लस विकेट्स तो गिरेगी ही गिरेगी, ये मेरा एक्सपेक्टेशन है। देन आगे क्या होता है कुछ बोल नहीं सकते हैं। बात करते हुए playing 11 के बारे में दोनों ही टीम्स के, लेंडन सिमंस के बारे में बात करें तो बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव बैट्समैन हो सकता है अपने दिन पर और मेनली इसे बड़े टीम्स के सामने परफॉर्मेंस देना बहुत ज़्यादा पसंद है। और अगर हम लोग बात करें यहाँ पर पाकिस्तान टीम की तो बहुत ज़्यादा अच्छी टी ट्वेंटी टीम बनकर आ रही है। पी एस एल में इन लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छे प्लेयर्स मिले हैं और मेनली बॉलर्स से इनका अच्छा इंट्रोडक्शन हो गया, तो ये एक इम्पोर्टेंट और एक एडिशनल अगर हम बोले तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव वे में आ रहा है पाकिस्तान के। इवान लुइस मोस्टली यहाँ पर टी ट्वेंटी में रन बनाते हैं कंसिस्टेंटली, अगर एक मैच में फ्लॉप हो जाए तो सेकंड मैच में मोस्टली रन बनाते ही बनाते हैं, लेकिन एशिया में आने का थोड़े से फ्लॉप रहते हैं, बट जब जब थोड़े से बाहर के कॉन्टिनेंट्स में खेलते हैं तो वहाँ पर हमेशा से ही ये सफल रहे हैं। Chris Gayle one down batting करते हुए नजर आएगी, यूनिवर्सल बॉस यहाँ पर ओपन करते हैं थे, पूरे करियर में ओपन किया है, लेकिन लास्ट के कुछ एक साल से जब से पंजाब के लिए यहाँ पर वन डाउन बैटिंग करने आ रहे हैं, यहाँ पर भी इन्होंने वन डाउन बैटिंग करना स्टार्ट कर दिया है। निकोलस पूरन हम लोगों ने ओडीआई मैच में अभी जो हुआ था ऑस्ट्रेलिया के साथ, उसके अंदर भी इनका बहुत ज़्यादा बेहतरीन फॉर्म देखा। कैरन पोलार्ड यहाँ पर कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। आंद्रे रसल, रसल के बारे में तो ज़्यादा इंट्रोडक्शन देने की गरज नहीं है। फैबियन एलन, फैबियन एलन के बारे में आपको ध्यान रखना कि ये इस बंदे को अगर आप फर्स्ट यहाँ पर बॉलिंग करते हैं वेस्ट इंडीज़ की टीम तो इन्हें ज़रूर रखना। वैसे पाकिस्तान की टीम स्पिनर्स तो अच्छा खेलती है, सो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो भी सकता है, लेकिन बैटिंग से भी पॉइंट निकाल के देता है फैबियन एलन। डीजे ब्रावो इंपॉर्टेंट प्लेयर इनका जो रिकॉर्ड था वो ऑस्ट्रेलिया के साथ बहुत ज़्यादा बेहतरीन था, इसलिए ऑस्ट्रेलिया के साथ इनको यहाँ पर टू डाउन थ्री डाउन पे भेजा भी गया था बैटिंग करने। लेकिन कल का जो मैच होने वाला है यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान के साथ भी इन्हें भेजा जाएगा। हालांकि इन्हें इनका जो चयन है ड्रीम इलेवन में ऑलराउंडर सेक्शन में, वो फर्स्ट मैच के बाद ही निकलते हुए नज़र आ जाएगा, बॉलिंग सेक्शन सेक्शन में जाता हुआ नज़र आ सकता है फ्रेंड्स। हेडन वॉश के बारे में बात करें तो बहुत ज़्यादा प्रभावित किया है ऑस्ट्रेलिया के साथ, तो हर एक मैच में दो से तीन मैच कुछ खेले थे लास्ट के, और उन दो से तीनों ही तीनों मैच में इसने विकेट चटकाए थे, भरपूर दो प्लस तो ऑलमोस्ट निकाल के ही दे रहा था। फिडल एडवर्ड्स और ओबे मैकॉय, ओबे मैकॉय एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है और इसके बारे में मैं आपको आगे और कुछ डिटेल में बताऊंगा इन्फॉर्मेशन। पाकिस्तान टीम के बारे में बात करें तो यहाँ पर ज़्यादा कुछ बोलने की गरज नहीं, मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम ओपन करते हुए नजर आएंगे, दोनों ही विस्फोटक बल्लेबाज है, अपने दिन पे कोई एक भी चल जाए तो बहुत ज़्यादा पेल देगा। वन डाउन पे हो सकता है फ़खरा हमें नज़र आए और शोएब मकसूद तो है ही, मोहम्मद हफीज़ भी खेलने के चांसेस नज़र आ रहे हैं। आजम खान यहाँ पर लास्ट मैच खेले थे तो वापस इन्हें खेलने का मौका मिल सकता है। इमाद मस, वसीम, फ़हीम अशरफ, शादाब खान, हसन अली और शाहीन शाह अफरीदी, ये कुछ इनकी इलेवन मुझे नज़र आ रही है फ्रेंड्स। ये जो playing 11 मैंने बताई इसके अंदर चेंजेस होने के अच्छे खासे चांसेस है, क्योंकि ये जो इलेवन है हम लोग हम लोग खुद के हिसाब से क्रिकेटिंग नॉलेज लगा के हम लोग बनाते हैं फ्रेंड्स। बात करें वेस्ट इंडीज़ प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में तो यूनिवर्सल बॉस के बारे में पहले बात करेंगे। क्रिस गेल ओवरऑल इस बंदे ने 64 मैचेस खेले यहाँ पर, टी ट्वेंटी में one seven zero one run है, एक सौ सत्रह का हाई स्कोर है, तेरह पचास जट चुका है और दो शतक है। स्ट्राइक रेट के बारे में बात करें तो 140 का और 30 का एवरेज है। इवान लुइस के बारे में बात करें तो 39 मैचेस में ट्रिपल वन फाइव रन है, वन ट्वेंटी फाइव का हाई स्कोर है, बत्तीस का एवरेज है, वन फिफ्टी सेवन का स्ट्राइक रेट है, सात पचास और दो शतक जड़ चुका है। मिनी क्रिस क्रिस गेल बोलते हैं इस बंदे को, यही रीज़न है कि बहुत ज़्यादा विस्फोटक बल्लेबाजी करता हूँ। मेनली यहाँ पर ज़्यादा फ्लॉप नहीं होता है जब अपने कंट्री के आसपास खेलता है तो सो इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है। देन फ्रेंड्स अगर मैं बात करूँ यहाँ पर लेंडन सिमंस के बारे में तो ये हमें मोस्टली ओपन करते हुए नजर आएगा विथ इवान लुइस। सो अगर लेंडन सिमंस के बारे में बात करूँ तो इस बंदे को यहाँ पर बड़ी टीम्स के सामने परफॉर्मेंस देना बहुत ज़्यादा पसंद, चाहे वो पाकिस्तान हो, इंडिया के सामने तो इसे और भी ज़्यादा पसंद है। मेनली और ऑल ओवर अगर बात करूँ तो एशियन टीम्स के सामने इस बंदे का परफॉर्मेंस और रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा सही है फ्रेंड्स। सो अगर आप जी एल खेल रहे हो तो आप इन्हें ज़रूर आपके टीम में ट्राई करना, मतलब एस एल में भी करना ही है, लेकिन जी एल में थोड़े से ज़्यादा इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन से आप ज़रूर दे सकते हो, उतना हाई लेवल का बंदा ही है। सो ओवरऑल के बारे में अगर हम बात करें तो 58 मैचेस में one double three one run है, 91 का हाई स्कोर है, नॉट आउट गए थे उस मैच में 29 का एवरेज है, 124 का स्ट्राइक रेट है, आठ पचास जड़ चुका है। निकोलस पूरन के बारे में बात करूँ तो तीन मैच तीस मैचेस में फोर थर्टी फोर रन है, फिफ्टी एट का हाई स्कोर है, अठारह का एवरेज है, वन ट्वेंटी टू का स्ट्राइक रेट है। शिमरॉन हेटमायर के बारे में बात करें तो ट्वेंटी नाइन मैचेस में चार सौ तीन रन है, हंड्रेड का हाई स्कोर है, पच्चीस का एवरेज है, वन वन सिक्स का स्ट्राइक रेट है।
इंपॉर्टेंट प्लेयर ये रहने वाला है। और निकोलस पूरन और शिमरॉन हेटमायर दोनों ने ही अभी फ़िलहाल रिसेंटली अच्छा खासा फॉर्म पकड़ा है और इनका फॉर्म एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि वर्ल्ड कप आ रहा है तो इन्हें बहुत ज़्यादा बैक भी किया जा रहा है। पता है वेस्ट इंडीज़ टीम को भी कि कितने इंपॉर्टेंट प्लेयर और पिक ये दोनों ही रह सकते हैं। करण बॉलर पार्ट टाइम में बॉलिंग भी करते हैं, मोस्टली कल तो नहीं करेंगे। आ, लेकिन ओवरऑल अगर हम लोग इसके बारे में बात करें तो सिक्सटी एट मैचेस खेले, वन थ्री टू ज़ीरो रन से सेवेंटी फाइव का स्कोर है, छब्बीस का एवरेज है, वन थर्टी एट का स्ट्राइक रेट, छः पचास और थर्टी एट विकेट चटका है इस बंदे ने। तो आप देख सकते हो कितना इंपॉर्टेंट है ये बंदा। अगर बॉलिंग करता है ना फ्रेंड्स तो ज़रूर मुझे लगता है, और स्ट्रॉन्ग फील्डिंग अगर करता है तो एक विकेट या दो विकेट तो चटका ही देगा। आंद्रे रसल कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस दे रहे हैं टी ट्वेंटी में, लोगों के कैप्टन वाइस कैप्टन रहने वाला है। मेनली बॉलिंग पूरी कोटा की चार ओवर डाल रहा है ये बंदा। सो अगर चार ओवर डाल रहा है तो डेथ में भी इसकी ओवर होती है और वहाँ पर ये विकेट चटकाता ही चटकाता है। सो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इसे आपको ज़रूर आपकी टीम में रखना चाहिए friends. Dwayne Bravo total sixty seven matches खेले, इसके बारे में ज़्यादा बताने की गरज नहीं है, आप सबको पता है चेन्नई के fans and all. So important player रहने वाला है, वन डबल फाइव का स्ट्राइक रेट है, वन वन फाइव सॉरी माफ़ कीजिएगा, सिक्सटी सिक्स का यहाँ पर हाई स्कोर है, चौबीस का एवरेज है, चार पचास और सेवेंटी वन विकेट्स इसने झड़ चुका है और ले चुका है। सो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, एक्सपीरियंस भी बोलता है बंदे का, तो एक्सपीरियंस भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा काम आएगा। होल्डर अगर खेलता है तो इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है होल्डर, लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा नीचे बैटिंग करना आता है तो वो यहाँ पर थोड़ा सा अलाउ नहीं कर रहा। और एस आर एच वगैरह की तरफ से खेलता है तो यहाँ पर थोड़ी सी हमें ऊपर बैटिंग करते हुए नजर आता है। ये फैबियन एलन बताया मैंने आपको, फर्स्ट बॉलिंग करेंगे वेस्ट इंडीज़ तो ज़रूर आना चाहिए। 19 मैचेस में विकेट है सोलह, दो सौ बारह रन भी, थर्टी का स्कोर और वन थर्टी का स्ट्राइक रेट है। अब इस बंदे को जब जब बैटिंग आती है बहुत तगड़ी बैटिंग करता है और रन्स भी अच्छी खासी लगा देता है। कॉट्रेल मोस्टली चांसेस कल खेलने के न, कम नज़र आ रहे हैं, लेकिन खेलता है थर्टी मैच में थर्टी सेवन विकेट्स है। फिडेल एडवर्ड्स के बारे में बात करूँ तो तेईस मैच में सत्रह विकेट है। ओबे मैको नौ मैचेस में तेरह विकेट कंसिस्टेंटली विकेट निकालता है और निकालेगा भी यहाँ पर। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर पाकिस्तान प्लेयर स्टैट्स के बारे में तो शर्जील खान को यहाँ पर कल वापस मौका मिलने के चांसेस नज़र आ रहे हैं। हो सकता है नहीं भी हो जाए, लेकिन अगर यहाँ पर पाकिस्तान की टीम टू ज़ीरो हो जाती है तो लास्ट मैच पे यहाँ पर शर्जील खान को ज़रूर एक ट्राई दिया जाएगा मोहम्मद रिजवान की जगह, और यहाँ पर एक विकेट कीपर एंड बैट्समैन को ये लोग और खिला सकते हैं। सो ये भी कुछ कर सकते हैं। शर्जील खान भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है और ज़रूर बैकअप के तौर पर अपने नेशनल टीम के लिए सिलेक्ट होगा ही वर्ल्ड कप में, तो एक आध दो मैच तो इन्हें खिलाना बनता ही है। सो सत्रह मैचेस में थ्री एटी सिक्स रन है, तेईस का एवरेज, वन थर्टी थ्री का स्ट्राइक रेट है। मोहम्मद रिजवान थर्टी सेवन मैचेस में नौ सौ छः रन है, फोर्टी सिक्स का एवरेज है, वन ट्वेंटी सेवन का स्ट्राइक रेट है। बाबर आजम यहाँ पर कुछ ज़्यादा बोलने की गरज ही नहीं है, फिफ्टी फाइव मैचेस में two one two zero run है, फोर्टी नाइन का एवरेज है, वन थर्टी का स्ट्राइक रेट है। Mohammad Hafeez important player, consistent player, plus first batting करेंगे पाकिस्तान, तो ज़रूर आपको आपके टीम में रखना चाहिए। और अगर आप यहाँ पर जीएल खेलते हो तो इन्हें आप कैप्टन वाइस कैप्टनसी तीन से चार टीम में कर दो। बॉलिंग करेगा मोस्टली लगता तो है, और अगर करेगा तो एक आध विकेट भी ले, ले लेगा और रन्स भी निकाल लेगा।
Shoaib Maqsood most probably one down पे ही आएंगे और इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है ये। आफ्टर पीएसएल फ्लॉप होते हुए नजर आए, इन्हें अच्छा खासा बैक किया था पर मैनेजमेंट है वर्सेस इंग्लैंड, लेकिन वहाँ पर फ्लॉप होता हुआ मैं नज़र आया था ये बंदा। फ़खर जमान इंपॉर्टेंट प्लेयर, ओपनिंग नहीं कर रहा है लेकिन मिडल ऑर्डर में आ रहा है, मिडल ऑर्डर में तगड़ी बैटिंग करके जा रहा है, अच्छे खासे रन्स पेल के जा रहा है ये। सो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाला है। ओवरऑल के बारे में बात करें फोर्टी सेवन मैचेस में नाइन सेवेंटी फोर रन है, चौबीस का एवरेज वन थर्टी फाइव का स्ट्राइक रेट है। सो ये भी एक इंपॉर्टेंट है। सऊद शकील ओडिया में इसका डेब्यू हुआ था वर्सेस इंग्लैंड, अठारह मैचेस में टू थर्टी एट रन है, पाँच विकेट चटका है, वन ट्वेंटी सेवन का स्ट्राइक रेट है। इंपॉर्टेंट यहाँ पर ऑलराउंडर हो सकता है, पार्ट टाइम में बॉलिंग भी करेगा और यहाँ पर अगर बैटिंग आती है तो अच्छा प्लेयर बैटिंग से भी है ही ये। फ़हीम अशरफ के बारे में बात करूँ तो ओवरऑल फोर्टी टू मैचेस इसने खेले, टू फिफ्टी नाइन रन स्कोर किए हैं, थर्टी फाइव का यहाँ पर इन्होंने विकेट चटका है। विकेट्स तो ऐसे देखा जाए तो कम ही चटका है, लेकिन फर्स्ट बॉलिंग करती है पाकिस्तान तो ये टीम में रहना चाहिए, फर्स्ट बॉलिंग करता है कि इसका रिकॉर्ड अच्छा है ऑल ओवर अगर देखा जाए तो। अगर बात करें हसन अली के बारे में तो थर्टी सिक्स मैचेस में एक सौ चार रन है और यहाँ पर वन नाइन्टी सिक्स का स्ट्राइक रेट भी है, फोर्टी एट विकेट्स चटका है और एट पॉइंट फोर की इकोनॉमी रेट है। शाहीन शाह अफरीदी के बारे में बात करें तो पच्चीस मैचेस में सत्ताईस विकेट है। शादाब खान के बारे में बात करूँ तो अब फोर्टी सिक्स मैचेस में वन एटी थ्री रन है, फिफ्टी थ्री विकेट, कंसिस्टेंटली विकेट चटकाता है बंदा, प्लस बैटिंग भी अच्छी खासी कर ही लेता है। हैरिस ऑफ उन्नीस मैच में twenty five wicket, second bowling करेगा तो आप इन्हें एक बार ड्रॉप ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन जीएल में आपके टीम में ज़रूर रखना है। सो फ्रेंड्स आगे अगर हम बात करें एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है इस वीडियो का, इस मेन बॉडी है इस वीडियो की, कि ये आपको अगर आप देख लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा प्लेयर का एवरेज कितना निकल कर है फैंटेसी पॉइंट्स और फैंटेसी वर्ल्ड में। सो, मोहम्मद रिजवान के बारे में अगर मैं बात करूँ तो सेवेंटी सिक्स का एवरेज निकल कर आता है पर मैच, लास्ट के दस गेम में से अगर निकाला जाए तो, तो आप देख सकते हो सेवेंटी सिक्स पॉइंट्स अगर ये आपको एक मैच में निकाल के दे रहा है तो कैप्टन वाइस कैप्टनसी ऑप्शन ये आपके लिए ज़रूर बन जाता है। बाबर आजम का सिक्सटी सिक्स का निकल के आ रहा है, लंदन सिमंस का पचास के आसपास निकल के आ रहा है, और वही एशियन टीम्स के सामने तो इसका है ही तगड़ा अच्छा खासा परफॉर्मेंस। उस्मान कादिर के बारे में मैं आपको बताना भूल गया, अगर ये खेलता है तो इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है। वेस्ट इंडीज़ की टीम मेरे हिसाब से तो यहाँ पर थोड़ी से स्पिनर्स को स्ट्रगल करते हुए ज़रूर नज़र आती है और ऐसे मुझे लगता भी कि स्पिनर्स को थोड़े से ख़राब खेलते हैं प्लेयर्स। सो कादिर अगर खेलता है तो इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है। हसन अली, इसके बारे में ज़्यादा कुछ बोलने की गरज नहीं, कंसिस्टेंटली बेस्ट परफॉर्मिंग करता है अपनी बॉलिंग टीम, मतलब अपनी टीम से बॉलिंग के लिए। फिफ्टी सिक्स का इनका एवरेज फैंटेसी पॉइंट्स है। ओबेम मैको का सिक्सटी है। डेथ ओवर में विकेट चटकाता है, ये क्या वेरिएशन करता है, क्या स्लोअर वन डालता है, बाउंसर्स वगैरह सब कुछ परफेक्ट है एकदम। डीजे ब्रावो का फिफ्टी एट के आसपास है, लेकिन फर्स्ट बॉलिंग करती है वेस्ट इंडीज़ तो इन्हें लेना है, और अगर ऊपर बैटिंग करने आएंगे थोड़ा तो अच्छे पिक हो गए, और एल्स ये वेस्ट पिक भी साबित हो सकता है।
आंद्रे रसल 57 का एवरेज फैंटेसी पॉइंट्स है, इमाद वसीम 40 का फैंटेसी पॉइंट्स नज़र आ रहा है। इमाद वसीम भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है, कल अगर खेलता है तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। वर्सेस इंग्लैंड इसने तगड़ा परफॉर्मेंस दिया गया है। सो फ्रेंड्स ये कुछ था हमारा आ, कुछ स्टैट्स एंड प्रीव्यू। मैं आशा करता हूँ आप लोगों को पसंद आया। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक किया होगा, नहीं किया तो अभी कर दीजिए, जिसका लिंक हम लोगों ने हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और सॉरी Telegram Channel का लिंक हम लोगों ने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया और इस चैनल को भी लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए फ्रेंड्स। बात करते हुए हमारी ड्रीम इलेवन टीम की, तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हो फिलहाल के लिए ऐसी कुछ हमारी ड्रीम इलेवन की टीम बनी है। विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने लिया मोहम्मद रिजवान को, बैटिंग सेक्शन से लिया लिंडन सिमंस, इवान लुइस को और बाबर आजम और शोएब मकसूद को। ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने लिया है यहाँ पर Mohammad Hafeez, Andre Russell, Finn Allen को। बॉलर सेक्शन से लिया हसन अली, हैरिस रऊफ और ओबे मैकॉय को। कैप्टन से आप देख सकते हो दिए बाबर आजम सेफेस्ट और वाइस कैप्टन से दिए रिजवान को, जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन से भी हमें अच्छे खासे बॉल निकाल के दे सकता है। सो ऐसी कुछ थी हमारे ड्रीम इलेवन की team. Temporary final team after toss होगी, इसमें चेंजेस होने के फुल चांसेस है क्योंकि टीम ही बिफोर टॉस है, तो टॉस के बाद कुछ चेंजेस हो गए पिच को देख के और प्लेयर चेंजेस को देख के एंड uh, जो भी चेंजेस होगा हम लोग हमारे Telegram Channel में अपडेट कर देंगे, जिसका लिंक हम लोगों ने हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है friends. So all the best for this match and have a nice day.